मैंने एक बार पाकिस्तान में विज़िट किया था, फर्स्ट ट्रैवल मेरा पाकिस्तान में था मेरे कज़न। Welcome to Bangladesh. तो फाइनली जनाब मेरी बांग्लादेश में एंट्री हो गई है। मनी एक्सचेंज करवा रहा हूँ भाई।
यह है जनाब वो बस जो कि मुझे यहाँ से Dhaka की तरफ ले जाएगी। नॉन एसी बस है, लेकिन
टोटल मुझे बॉर्डर तक पहुँचने में कोलकाता से यहाँ तक लगे। हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? मैं हूँ Gaffar Musafir और एक बार फिर से आपके चैनल में स्वागत करता हूँ। पाकिस्तान ने तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर में इंडिया की डिफरेंट डिफरेंट जगहों पर बॉम्ब्स के साथ अटैक किया था, एयरलाइंस पर अटैक किया था, जिसमें से पंजाब की कुछ जगहें थी, आगरा था, राजस्थान की कुछ जगहें थी और इंडिया ने रिटेलिएट किया। उस टाइम जो प्राइम मिनिस्टर थी इंदिरा गांधी जी थी, उन्होंने रिटेलिएट किया, मीन जवाबी कार्रवाई की, और उस जवाबी कार्रवाई के अंत तक एक नया देश ईजाद हो चुका था और जिस देश का नाम है बांग्लादेश। उस बांग्लादेश की तरफ मैं जा रहा हूँ, बांग्लादेश का सफ़र कर रहा हूँ। वीज़ा मेरा हो गया है, सब कुछ हो गया है। तो आज सुबह के बज चुके हैं साढ़े पाँच, मैं यहाँ पे सियालदा रेलवे स्टेशन पहुँच चुका हूँ। सियालदा रेलवे स्टेशन से ट्रेन लेके मैं निकलता हूँ बांग्लादेश बॉर्डर की तरफ, बनगांव की तरफ। फिर वहाँ से आगे गाड़ी मिलती है, क्या होता है सब आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। पहली बार सोलो ट्रैवल कर रहा हूँ बांग्लादेश की तरफ और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार मुझे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सो फिलहाल मैं सियालदा रेलवे स्टेशन पहुँच चुका हूँ। टिकट मैंने ले ली है, बहुत सस्ती टिकट मिली है, बीस ट्वेंटी टू रुपीज़ की मुझे टिकट मिली है यहाँ से बांग्लादेश बॉर्डर को लेके। सो ये रहा जनाब सियालदा रेलवे स्टेशन में यहाँ पे पहुँच चुका हूँ। अभी कौन से प्लेटफॉर्म पे मेरी ट्रेन आएगी उसकी कंफर्मेशन मुझे नहीं है, अंदर जाके ही पता करते हैं। तो जनाब प्लेटफॉर्म पे मैं आ चुका हूँ, सामने मेरी ट्रेन खड़ी हुई है, यही बनगांव की तरफ जाएगी। यहाँ से बनगांव कुछ अस्सी किलोमीटर के करीब है। आपको पहले भी बता चुका हूँ, सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ की ट्वेंटी टू रुपीज़ की टिकट ली है मैंने, बहुत सस्ता है। यहाँ से बांग्लादेश बॉर्डर तक ही जाएगी ये लोकल ट्रेन हैं जो बनगांव तक ही जाती हैं। वहाँ आगे से जो रास्ता है पाँच छः सात किलोमीटर का रास्ता है, कितना वहाँ जाके पता चलेगा, वो मुझे अलग से ऑटो करना पड़ेगा या फिर कैसे वहाँ जाके ही पता चलेगा। सो फिलहाल मैं एंट्री करता हूँ इसमें।
तुम तो ठहरे परदेसी, तुम तो ठहरे परदेसी, साथ क्या निभाओगे।
हो गया जनाब, ट्रेन से फाइनल स्टेशन जो बनगांव आता है यहाँ पे मैं पहुँच गया हूँ। दो घंटे लगे, सुबह मैं बैठा था फाइव फिफ्टी पे कुछ बैठा था ऐसे, और यहाँ पे सेवन फिफ्टी पे पहुँच गया हूँ। तकरीबन तकरीबन दो घंटे लगते हैं। और वहाँ से यहाँ तक का जो सफ़र है अस्सी किलोमीटर, एटी किलोमीटर का सफ़र है और दो घंटे लग जाते हैं। बहुत सारी ट्रेन आती हैं, ऐसा घबराने वाली कोई बात नहीं होती है कि एक ट्रेन छूट जाएगी तो दूसरी आ जाएगी। मेरा सुबह आने का मकसद ये था कि सुबह सुबह निकलूँगा तो मैं जल्दी ढाका पहुँच जाऊँगा, वरना ढाका लेट नाइट पहुँचूँगा तो मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि मेरी जान पहचान का कोई भी आदमी नहीं है यहाँ पर, वहाँ पे कोई भी आदमी नहीं है। और फर्स्ट टाइम सोलो ट्रैवल कर रहा हूँ, फर्स्ट टाइम इंडिया से बाहर जा रहा हूँ अकेले। तो अब चलते हैं यहाँ से नेक्स्ट बॉर्डर। बताया जाता है कि सात आठ किलोमीटर है। आप देखते हैं कुछ ऑटो रिक्शा करते हैं या क्या करते हैं, क्या जाती है, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। यहाँ ऑटो स्टेट पे पहुँच चुका हूँ जहाँ से ये जो गाड़ियाँ जाती हैं बॉर्डर की तरफ। अब कितना किराया लेंगे बात करके पता चलेगा। सर कौन सी जाएगी बॉर्डर? बॉर्डर जाना है
आपका आदमी एक एक लाख एक लाख পঞ্চাশ টাকা এখানে দাঁড়ান, পঞ্চাশ টাকা করে নিন।
एक एक हाँ मनी एक्सचेंज करवा रहा हूँ भाई, हंड्रेड का वन थर्टी वन दे रहे हैं। वैसे ऑनलाइन भी चेक किया था मैंने, वन थर्टी वन समथिंग कुछ बता रहा था, लेकिन ये वन थर्टी वन मुझे दे रहे हैं। चलो अच्छा है। भाई साहब करेंसी मैंने एक्सचेंज कर लिया, यहाँ पे कर लेते हैं। अनऑफिशियली तरीके से मैंने करेंसी एक्सचेंज करवाई, लेकिन अच्छा रेट दे रहे थे तो मैंने ले ली। वन थर्टी इन्होंने बोला तो मैंने कहा नहीं वन थर्टी वन दिखा रहा है ऑनलाइन, तो वन थर्टी वन का लिया मैंने। हंड्रेड का इन्होंने दिया इंडियन हंड्रेड रुपीज़, और वन थर्टी वन मुझे दे रहे थे आ, बंगाली। तो ऐसा ही दिखा रहा है, ऑनलाइन भी कुछ ऐसा ही दिखा रहा था। तो एक और बात बता देता हूँ, आप देख रहे हैं यहाँ पे पेट्रोपोल बॉर्डर लिखा हुआ है। जिस बॉर्डर से मैं जा रहा हूँ पेट्रोपोल बेनापोल बॉर्डर का नाम है। पेट्रोपोल इंडिया की तरफ से और बेनापोल बांग्लादेश की तरफ से है। पहुँच गया हूँ भाई बॉर्डर पे, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, पेट्रोपोल बॉर्डर पे पहुँचा हूँ। बेनापोल बांग्लादेश की तरफ है और इंडिया की है जो पेट्रोपोल है। शेयरिंग ऑटो से आया हूँ सिर्फ पचास रुपये दे के। टोटल मुझे बॉर्डर तक पहुँचने में कोलकाता से यहाँ तक लगे seventy two rupees. Seventy two rupees में मैं बांग्लादेश एंट्री करने वाला हूँ। आप लोग फ़्लाइट से भी आ सकते हो, अगर ज़्यादा पैसे हैं आपके पास बस से भी आ सकते हो, किसी तरीके से भी आप लोग यहाँ पे पहुँच सकते हो, बांग्लादेश पहुँच सकते हो। बट फिलहाल मैं यहाँ पे पेट्रोपोल पहुँचा हूँ, सिर्फ बहत्तर रुपये में बांग्लादेश में एंट्री कर रहा हूँ। तो ये रही कुछ बॉर्डर ऐसी, मुझे लग रहा है कैमरा मुझे बंद करना पड़ेगा क्योंकि इमिग्रेशन वगैरह होती है। और आप कैसे हो?
हम लेवा रहे हैं।
बढ़िया है, चलो welcome to Bangladesh. तो फाइनली जनाब मेरी बांग्लादेश में एंट्री हो गई है। बहुत अच्छे से रहा। इमिग्रेशन के टाइम थोड़ा सा इंडियन इमिग्रेशन में थोड़ी सी मुझे प्रॉब्लम हुई। प्रॉब्लम ये हुई यार, एक तो प्रॉब्लम ये है कि हम कश्मीर में पैदा हुए हैं, जम्मू कश्मीर में पैदा हुए हैं, तो एक तो वो मसला है। दूसरा ये मसला है कि मैंने एक बार पाकिस्तान में विज़िट किया था, फर्स्ट ट्रैवल मेरा पाकिस्तान में था, मेरे कज़न की शादी थी पाकिस्तान में, तो वो स्टैंप लगी हुई है पाकिस्तान की। वो मुझे पूछते हैं क्यों गए क्यों गए, उन्होंने पूछा, मुझे ज़्यादा परेशान नहीं किया, बस दस पंद्रह मिनट क्वेश्चनिंग हुई, उसके बाद छोड़ दिया।
Bangladesh की तरफ बिल्कुल स्मूथ इमिग्रेशन थी, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं। बस बाहर निकलते वक्त थोड़ा सा वो टका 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 मांग रहे थे, लेकिन मैंने नहीं दिया। क्यों देने भाई, मेरे पास वैसे भी लो बजट ट्रैवल कर रहा हूँ, पैसे फिर भी नहीं है। मैंने कहा नहीं देने, नहीं जाने दे रहे एंट्री तो नहीं करने देंगे, जो होगा देखा जाएगा। लेकिन मैंने कुछ भी पैसे नहीं दिए। फ़िलहाल मैं यहाँ पे कुछ नज़ारा दिखा रहा हूँ। यह है इमिग्रेशन ऑफिस, यहाँ से मैं बाहर निकला हूँ यहाँ से। तो अब मुझे लेनी है सिम, सिम कार्ड लेनी है, उसके बाद कोई बस शस पकड़ूंगा Dhaka के लिए और Dhaka की तरफ निकल जाऊंगा।
करिए ना, भाड़ा कितना है यार, कितना है, गूगल में सर्च करिए ना।
I I can not afford. Okay, it's fine, it's fine.
Bro is bro is traveler.
Yeah yeah I'm a traveler, budget traveler.
Bro is traveler.
So one thousand
I know. A C non A C seven hundred.
non A C seven hundred
Seven hundred economy economy class.
Economy
economy class. Okay,
पाँच five thousand five hundred.
I will go in five hundred. I will show you.
O five hundred.
যান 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 যান।
मेरे साथ आइए। नहीं नहीं।
सुबह सुबह उठने के बहुत फ़ायदे होते हैं। साढ़े नौ बज चुके हैं, साढ़े नौ बज चुके हैं सुबह के, और मुझे गाड़ी भी मिल गई है अच्छे तरीके से। काफ़ी सारे मेरे पीछे पड़े हुए थे, कोई एक हज़ार रुपया बता रहा था, कोई कुछ बता रहा था। मुझे इस चीज़ का एक्सपीरियंस है। थोड़ा सा टाइम देते हैं आप, पूछ पूछ के आपको आराम से मिल सकता है। ज़्यादा जल्दी मत करिए, ज़्यादा पैसे खर्च हो जाएंगे। तो फाइव हंड्रेड में मुझे ये बस मिली। अब कितना टाइम लगता है, आप चलेंगे तो पता चलेगा। कुछ इस तरह की मेरी बस है, एसी तो नहीं है लेकिन फैंस वगैरह इसमें चल रहे हैं। बैग वैग रखने की जगह है, मैंने बड़ा बैग इनको दे दिया, वो पीछे डालेंगे। और ये मेरी सबसे फ्रंट सीट है, ये मैं उठा था आपको गाड़ी दिखाने के लिए। अच्छा हो गया, अभी तक तो अच्छा जा रहा है, अच्छा चल रहा है। आगे का पता नहीं क्या होगा, लेकिन बट फिलहाल अभी तक का बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। भाई साहब ये है मेरी बस टिकट, कुछ इस तरह की टिकट है, इसमें काफ़ी सारे पेजेस होते हैं। क्या क्या लिखा हुआ है ये बंगला में कुछ पता नहीं है। नॉन एसी बस है, एसी की ज़रूरत नहीं है, एसी मुझे अच्छा भी नहीं लगता है। और दूसरा बजट में भी कर रहा हूँ। और ये है करेंसी यहाँ बंगला की, टका है करेंसी, आपको पता होना चाहिए। ये है वन थाउजेंड टका, इंडिया का बनेगा ये कुछ थर्टीन हंड्रेड समथिंग। मीन्स अगर इंडिया के हंड्रेड रुपीज़ है तो बांग्लादेश का जो टका होगा one hundred thirty one thirty two के करीब करीब ऐसा कुछ चल रहा है। ये है वन थाउजेंड, ये है फिफ्टी, ये ये वाला है हंड्रेड, ये वाला है टू हंड्रेड, ये वाला है फाइव हंड्रेड, और ये नीचे वाला सबसे नीचे है जो आपको दिख रहा है ये है वन थाउजेंड। तो मैं जब निकला था वहाँ से, फ़िरोज़ भाई ने मुझे ये गिफ्ट किया था। मुझे ना बड़ी अजीब सी चीज़, अजीब मीन्स बहुत अच्छी सी चीज़ लगी थी। जब मैं उनके घर गया तो उन्होंने मुझे पानी के साथ खजूर दी। मुझे ये बात बहुत पसंद आई थी, वो मैंने वीडियो में भी दिखाया था, और उन्होंने मुझे ये खजूर गिफ्ट करी। तो अभी सुबह से मैंने कुछ नहीं खाया हुआ, इसी खजूर का ही टेस्ट कर लेते हैं।
कुछ ना कुछ बंदे के पास ज़रूर होना चाहिए, बिस्कुट्स होने चाहिए, कोई ऐसी चीज़ आप कैरी कर सकें जब जब भूख लगे तो आप खा लिया करें, क्योंकि खाना हर जगह पे नहीं मिल सकता है। तो thank you Firoz भाई इस खजूर के लिए, बहुत मज़े की खजूर है। दो तीन खजूरें खाएंगे फिर आगे देखते हैं। दिन के बज चुके हैं ढाई, जैसे कि आपको पहले भी मैंने बताया था कि बांग्लादेश का टाइम है जो आधा घंटा आगे है, not you, आधा घंटा आगे। तो मैं अभी उतरा हूँ यहाँ पे, हल्का वगैरह हुआ तो उसके बाद ये सामने एक शॉप है, तो सोचा कुछ खा पी लेते हैं, पानी वानी भी नहीं पिया था। हाय, बीस का ट्वेंटी।
तो ये है जनाब वो बस जिस पे मेरा सफ़र होने वाला है बॉर्डर से लेकर ढाका तक। बहुत सारे लोग मेरे पीछे पड़े थे, जैसे आपने देखा था, पैसे अलग अलग रेट बता रहे थे। तो इस बंदे को मैंने सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ दिए और ढाका की तरफ निकले। रास्ते में एक बहुत बड़ा ब्रिज आता है और उसके नीचे से बहुत बड़ी नदी जाती है। इस नदी का नाम है पद्मा रिवर। बांग्लादेश में इसको पद्मा रिवर कहते हैं, इंडिया में इसको गंगा रिवर कहते हैं और इंडिया की स्टेट कोलकाता में इसको हुगली रिवर कहते हैं।
तो फाइनली जनाब आपका ढाका में स्वागत है। ढाका में मैं उतर गया हूँ, अपनी मेन बस से उतरकर लोकल बस में बैठ के मैं पहुँचा हूँ यहाँ पे ढाका में। और ढाका में एक जगह है शाम बाग, वहाँ पे मैं जा रहा हूँ। एक्चुअल मैं कुछ रीड किया था मैंने, मैं कुछ ऑनलाइन सर्च कर रहा था, मैं ऑनलाइन सर्च कर रहा था हॉस्टल्स के लिए, पर हॉस्टल्स अवेलेबल नहीं है यहाँ पे बांग्लादेश में। हाँ, तो मैंने कुछ और एक बंदे के पास जाना है, एक गुरुद्वारा है एक्चुअल में यहाँ पे, मैंने उनसे बात करी तो वो मुझे अलो करेंगे रुकने के लिए। वो भी चार्जेस लेंगे, पता नहीं कितने लेंगे नहीं लेंगे, वहीं जाके बताऊंगा। बट फ़िलहाल मैं यहाँ पे नेम this place Shahbag, अमी तुमको I love you. <laughs> तो ये चाचा जी को मैंने बोला ये मुझे छोड़ेंगे। रोकिया हाल की तरफ जा रहा हूँ। एक्चुअल में यहाँ पे ना लैंग्वेज की बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, बहुत मेहनत होती है इन लोगों की यार, ये बहुत मुश्किल से हार्ड वर्क करते हैं। और ये जब जब इनका जो भी किराया होता है उससे एक्स्ट्रा दे दीजिए करें। मैंने चाचा को पूछा कि कितने पैसे हुए, तो वो मुझे तीन उंगलियां दिखा रहे हैं। तो मैंने कहा तीन हंड्रेड, बोलते हैं हाँ। एक्चुअल में लैंग्वेज की प्रॉब्लम थी, समझ नहीं आ रही थी, लेकिन थ्री हंड्रेड नहीं, सिर्फ थर्टी सिर्फ थर्टी टका। कभी कभार मैं रुपीज़ बोल दूंगा तो आप रुपीज़ निकल जाता है, उसके लिए सॉरी, आदत है क्योंकि इंडियन है, <laughs> इंडियन हो तो रुपीज़ रुपीज़ ही चलते हैं वहाँ पे, तो यहाँ पे टका चलता है। चाचा मुझे तीस टका में छोड़ेंगे रोकिया हाल में। तो ये कुछ इस तरह का बांग्लादेश ढाका दिख रहा है यार, ज़्यादा मॉडिफाइड नहीं दिख रहा है, पुराना पुराना सा लग रहा है। अब मैं जज नहीं कर रहा हूँ, बाद में अच्छे तरीके से डिटेल में इसको दिखाएंगे आप लोगों को, बट फिलहाल तो हल्का हल्का चलते चलते दिखा रहे हैं आपको।
ये गुरुद्वारा में सामने मैं पहुंच चुका हूँ। सामने आप लोग देख सकते हो गुरुद्वारा नानक शाही इसका नाम है। एड्रेस भी यहाँ पे दिया गया है, नीलखेत रोड, शाहबाग, Dhaka हंड्रेड। मेरा आने का रीज़न यहाँ पे पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ कि यहाँ पे कोई भी हॉस्टल नहीं है बांग्लादेश में और मैं यहाँ पे रुकने जा रहा हूँ। हॉस्टल्स नहीं है और यहाँ पे भी थोड़ा सस्ता ही मिलेगा मुझे, खाना वाना भी मिलेगा और रुकूंगा भी, पता नहीं कितने का मिलेगा, अंदर जाके ही पता चलेगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग प्यार देते रहिए, आप लोग मुझे सपोर्ट भी कर सकते हो स्टार्स देके, और भी बहुत तरीकों से सपोर्ट कर सकते हो। अगर आप मेरे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे आपको सब कुछ दिखेगा वहाँ पे, आप ज्वाइन करके मुझे सपोर्ट कर सकते हो। वर्ल्ड ट्रैवलर हूँ, न्यू ट्रैवलर हूँ, अभी तक मेरा वो आ, उतनी रीच उस टाइप से नहीं गई है कि मैं लग्जरी लग्जरी ट्रिप करूँ, तो आप लोगों के लिए कुछ भी कर रहा हूँ। तो फिलहाल मैं यहाँ पे एंट्री करता हूँ इस गुरुद्वारा में। ये तो लॉक है यार। तो जनाब एंट्री होने के बाद मेरी यहाँ पे बात वगैरह भी हो गई है, पहले फ़ोन पे भी बात हुई, लोकल बंदे का फ़ोन लेके यहाँ पे मैंने बात करी थी। फाइनली मेरी एंट्री तो हो गई है यहाँ पे, लेकिन जो यहाँ के सेक्रेटरी हैं वो यहाँ पे नहीं है। कितने चार्जेस होते हैं, क्या होते हैं, वो तो अभी तक मेरे को नहीं पता है। रूम मेरे को मिल गया, रूम भी मैं आपको दिखाऊँगा, लेकिन कल सारी डिटेल बताऊँगा। सिम भी मैंने अभी तक नहीं ली है, सिम भी कल लूँगा या आज शाम को लूँगा, सब कुछ आप लोगों के साथ डिटेल में शेयर करेंगे। फ़िलहाल थका हुआ हूँ, सुबह सुबह उठा था पाँच बजे और अभी बज चुके हैं, हाँ अभी बज चुके हैं, अभी सवा पाँच बज चुके हैं। सुबह से पाँच सुबह से पाँच बजे से लेकर अभी शाम पाँच बजे तक पूरा ट्रैवल कर रहा था। मुझे बहुत मज़ा आया सफ़र में, नए नए एडवेंचर्स, नई नई चीज़ें देखने को मिली। अगर आप लोगों को भी देखनी है सब्सक्राइब कीजिएगा, पूरा बांग्लादेश घुमाऊंगा आपको, अच्छे तरीके से दिखाऊंगा, नई नई जगहें, नए नए लोग, नए नया कल्चर, सब कुछ आप लोगों को दिखाऊंगा। फ़िलहाल मैं आपको इसके बारे में बता देता हूँ आपको। ये गुरुद्वारा गुरुद्वारा नानक शाही इसका नाम है, ढाका में है, शाहबाग। अगर आप लोगों को भी कभी आना हुआ यहाँ पे, आप लोग यहाँ पे रह सकते हो। हाँ, इसकी हिस्ट्री वगैरह आप लोग डिटेल से पढ़ सकते हो। यहाँ पे आप लोग यहाँ पे रह सकते हो, लेकिन आपको एडवांस में कॉल करनी होती है। एडवांस में कॉल करके बुकिंग करवानी होती है कि मैं आ रहा हूँ, तो मैं इनका कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दूँगा वहाँ पे, आप कभी भी इनको कॉन्टैक्ट करके आप लोग यहाँ पे अपनी जगह बना सकते हो, अगर मेरी तरह बजट ट्रैवलर हो तो। फिर से बता रहा हूँ, सपोर्ट कीजिए, स्टार्स देके, ज्वाइन करके, और भी बहुत सारे तरीक़ों से। डिस्क्रिप्शन में मैंने सब कुछ दिया हुआ है, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। आप लोगों के लिए इतना घूम रहा हूँ तो आप लोगों की थोड़ी थोड़ी सपोर्ट होगी तो मेरे लिए भी ईजी हो जाएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ पूरी डिटेल के साथ। अब तक के लिए अपना ध्यान, फैमिली वालों का ध्यान, आस पड़ोस वालों का ध्यान, सबका ध्यान रखें।